नमस्कार, ये आकाशवाणी पटना है। अब आप दिव्या से प्रादेशिक समाचार सुनिए। सबसे पहले मुख्य समाचार। उच्चतम न्यायालय ने सामान्य श्रेणी के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के लिए 10% आरक्षण देने के केंद्र के फैसले पर रोक लगाने से इनकार किया। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर अब से कुछ देर बाद 7 बजे राष्ट्र को करेंगे संबोधित। राष्ट्र कल अपना 70वां गणतंत्र दिवस मनाएगा। सुरक्षा के किए गए कड़े इंतजाम। और मधुबनी पेंटिंग के विख्यात कलाकार गोदावरी दत्त को पद्मश्री पुरस्कार दिए जाने की घोषणा। अब समाचार विस्तार से। उच्चतम न्यायालय ने कहा है कि वह अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 2018 में संशोधनों को चुनौती देने वाली याचिकाओं और केंद्र की समीक्षा याचिका पर विचार करेगा। प्रधान न्यायाधीश रंजन गोगोई की अध्यक्षता वाली पीठ ने कहा कि इस बारे में समुचित निर्णय लिया जाएगा। कल उच्चतम न्यायालय ने अनुसूचित जाति और जनजाति अत्याचार निवारण संशोधन अधिनियम पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। उच्चतम न्यायालय ने सामान्य श्रेणी के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के लिए 10% आरक्षण देने के केंद्र के फैसले पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। हालांकि न्यायालय ने आरक्षण देने के केंद्र के फैसले की समीक्षा करने का निर्णय लिया है। प्रधान न्यायाधीश रंजन गोगोई और न्यायमूर्ति संजीव सिन्हा की पीठ ने 10% आरक्षण देने के लिए संविधान संशोधन अधिनियम की वैधता को चुनौती देने वाली विभिन्न याचिकाओं पर केंद्र सरकार को नोटिस जारी किया है। केंद्र को 4 सप्ताह के अंदर उच्चतम न्यायालय में जवाब दाखिल करना है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद 70वें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर अब से थोड़ी देर बाद राष्ट्र को संबोधित करेंगे। आकाशवाणी के संपूर्ण राष्ट्रीय नेटवर्क और दूरदर्शन के सभी चैनलों पर इसे शाम 7 बजे से प्रसारित किया जाएगा। इसके बाद यह संबोधन अंग्रेजी में प्रसारित होगा। दूरदर्शन पर राष्ट्रपति के संबोधन के प्रसारण के बाद इसे दूरदर्शन के क्षेत्रीय चैनलों पर क्षेत्रीय भाषाओं में भी प्रस्तुत किया जाएगा। आकाशवाणी पटना से मैथिली भाषा में राष्ट्रपति के संबोधन का अनुवाद रात 9:30 बजे प्रसारित होगा, जिसका रिले आकाशवाणी के सभी केंद्र करेंगे। सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने राष्ट्रपति का भाषण मूक बधिरों के लिए सुलभ कराने का फैसला किया है। सरकारी विज्ञप्ति में कहा गया है कि डीडी भारती देश के नाम राष्ट्रपति का संबोधन कल शाम 7 बजे से 7:30 बजे तक संकेत भाषा में प्रसारित करेगा। डीडी न्यूज गणतंत्र दिवस परेड का आंखों देखा हाल संकेत भाषा में सुबह 9 बजे से प्रसारित करेगा। राष्ट्र कल अपना 70वां गणतंत्र दिवस मनाएगा। इस अवसर पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद नई दिल्ली के राजपथ स्थित विजय चौक पर झंडोत्तोलन करेंगे। गणतंत्र दिवस के अवसर पर पटना के ऐतिहासिक गांधी मैदान में आयोजित होने वाले मुख्य राजकीय समारोह में राज्यपाल लालजी टंडन कल सुबह 9 बजे झंडोत्तोलन करेंगे।
गणतंत्र दिवस समारोह को लेकर राजधानी पटना में सुरक्षा के अभूतपूर्व प्रबंध किए गए हैं। राजधानी में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। गांधी मैदान में तैनात दंडाधिकारी और पुलिस अधिकारियों को अपने क्षेत्र के साथ साथ अन्य क्षेत्रों पर भी नजर रखने के निर्देश दिए गए हैं। झंडोत्तोलन समारोह में आने वाले हरेक व्यक्ति को जांच प्रक्रिया से गुजरना होगा। महिलाओं की जांच के लिए विशेष व्यवस्था की गई है। गांधी मैदान के आसपास की ऊंची इमारतों पर सुरक्षा बलों के जवानों की तैनाती की जाएगी। गणतंत्र दिवस को लेकर पटना में यातायात व्यवस्था में भी परिवर्तन किया गया है। इधर सभी जिला मुख्यालयों से हमारे संवाददाताओं ने खबर दी है कि गणतंत्र दिवस समारोह को लेकर सुरक्षा के चाक चौबंद इंतजाम किए गए हैं। नेपाल और बांग्लादेश से सटे सीमावर्ती इलाकों में एहतियातन गश्त बढ़ा दी गई है। संवेदनशील स्थानों पर सुरक्षा बलों को अतिरिक्त सतर्कता बरतने का निर्देश दिया गया है। आज राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया गया। इसका उद्देश्य चुनावी प्रक्रिया में नागरिकों की भागीदारी बढ़ाना है। निर्वाचन आयोग ने नई दिल्ली में राष्ट्रीय स्तर का कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस अवसर पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहा कि इस वर्ष के आम चुनाव में बहुत से लोग पहली बार मतदाता बनेंगे। राष्ट्रपति ने कहा कि दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में मतदाता होना बड़े गर्व की बात है।
आज के दिन राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाने की ये परंपरा हमारे लोकतंत्र के लिए बहुत ही प्रासंगिक और सार्थक है। एक गणराज्य के रूप में भारत के स्थापित होने के साथ ही स्वतंत्र एवं निष्पक्ष निर्वाचन आयोग की स्थापना हमारे संविधान निर्माताओं की दूरदर्शिता और लोकतंत्र के प्रति हमारी आस्था को दर्शाता है। लोकतंत्र में सरकार लोगों की होती है। ये सरकार लोगों द्वारा और लोगों के लिए बनाई जाती है। आम चुनाव हमारे लोकतंत्र के महायज्ञ होते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी क्षेत्र के लोगों से मतदाता पंजीकरण के बारे में जागरूकता पैदा करने का आग्रह किया है। राजधानी पटना समेत प्रदेश के विभिन्न जिलों में राष्ट्रीय मतदाता दिवस के मौके पर विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। बिहार के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी HR Srinivas ने पटना में आयोजित समारोह में मतदाताओं को स्वतंत्र, निष्पक्ष और शांतिपूर्ण निर्वाचन की शपथ दिलाई। उन्होंने नए मतदाताओं के बीच मतदाता पहचान पत्र का भी वितरण किया। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी पटना से सुन रहे हैं। मधुबनी पेंटिंग के शिल्प गुरु के नाम से विख्यात गोदावरी दत्त को पद्मश्री पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। 90 वर्षीय गोदावरी दत्त मधुबनी जिले के रांटी गांव की रहने वाली हैं। उनका जन्म वर्ष 1930 में दरभंगा के बहादुरपुर गांव में हुआ था। उन्होंने पौराणिक कथा और धार्मिक विषयों पर अधिकतर चित्रण किया है, जिसमें त्रिशूल, धनुष और डमरू का मुख्यतः प्रयोग किया गया है। वह देश के साथ साथ विदेशों में भी मधुबनी शिल्प को स्थापित कर चुकी हैं। उन्हें राष्ट्रीय पुरस्कार के अलावा शिल्प गुरु पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है।
विभिन्न केंद्रीय और राज्य पुलिस बलों के 855 पुलिसकर्मियों को गणतंत्र दिवस पर पुलिस पदकों के लिए चुना गया है। विशिष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति के पुलिस पदक से 74 और उत्कृष्ट सेवा के लिए पुलिस पदक से 632 पुलिसकर्मियों को गणतंत्र दिवस पर सम्मानित किया जाएगा। सेवा के लिए राष्ट्रपति के पुलिस पदक से सम्मानित होने वालों में बिहार पुलिस के स्पेशल ब्रांच के एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार और सीआईडी के डीएसपी राकेश कुमार ब्रह्मचारी का नाम शामिल है। वहीं उत्कृष्ट सेवा के लिए बिहार के 15 पुलिसकर्मियों को भी सम्मानित किया जाएगा। आकाशवाणी पटना को पूर्व क्षेत्र के लिए वर्ष 2017-18 के लिए द्वितीय राजभाषा पुरस्कार के लिए चयन किया गया है। बैंक की श्रेणी में पटना स्थित यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के क्षेत्रीय कार्यालय प्रथम और पंजाब नेशनल बैंक के अंचल कार्यालय को द्वितीय पुरस्कार के लिए चुना गया है। ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित हिंदी की प्रसिद्ध लेखिका और उपन्यासकार कृष्णा सोबती का आज नई दिल्ली में निधन हो गया। वे 94 वर्ष की थी। उनकी प्रमुख कृतियों में जिंदगीनामा, सूरजमुखी अंधेरे के, दिलो दानिश, ऐ लड़की, समय सरगम, मित्रों मरजानी जैसे उपन्यास शामिल हैं। वर्ष 1980 में उन्हें उपन्यास जिंदगीनामा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से अलंकृत किया गया। राज्यपाल लालजी टंडन ने उनके निधन पर गहरी शोक संवेदना व्यक्त की है। भाजपा के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा है कि इस वर्ष होने वाले लोकसभा चुनाव में एनडीए विकास के मुद्दे को लेकर जनता के बीच जाएगी। श्री सिंह समस्तीपुर में आज संवाददाताओं से बातचीत करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश का तीव्र गति से विकास हुआ है और केंद्र सरकार का मुख्य उद्देश्य सबका विकास व सबका साथ है। उन्होंने दावा किया कि लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भाजपा गठबंधन की शानदार जीत होगी और एक बार फिर से केंद्र में एनडीए की सरकार बनेगी। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर आज मुंगेर पुलिस ने शामपुर थाना के ऋषिकुंड पहाड़ पर छापा मारकर 10 मिनीगन फैक्ट्री पकड़ी। एसपी गौरव मंगला ने बताया कि पुलिस ने इस मामले में 3 शस्त्र तस्करों को गिरफ्तार किया है। पूर्व सांसद लवली आनंद आज अपने बड़े पुत्र चेतन आनंद के साथ कांग्रेस पार्टी में शामिल होंगी। कांग्रेस के बिहार प्रभारी शक्ति सिंह गोहिल ने उन्हें पार्टी की सदस्यता दिलाई। समस्तीपुर में राजद के प्रदेश महासचिव और पूर्व जिला परिषद उपाध्यक्ष रघुवर राय समेत 2 लोगों की हत्या के विरोध में विपक्षी पार्टियों के समस्तीपुर बंद के दौरान कार्यकर्ताओं ने आगजनी और प्रदर्शन किया। धरना और प्रदर्शन के कारण पटना समस्तीपुर, समस्तीपुर दरभंगा समेत NH 28 से गुजरने वाले सभी जिले के मार्गों पर आवागमन प्रभावित हुआ है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि विश्वविद्यालय में गोल्ड मेडल हासिल करने वाली सभी लड़कियों को राज्य सरकार भी पुरस्कृत करेगी। श्री कुमार आज पटना में मगध महिला कॉलेज के स्थापना दिवस समारोह को संबोधित करते हुए कहा कि इसके लिए राशि की कोई कमी नहीं होने दी जाएगी। उन्हें मुख्यमंत्री राहत कोष से राशि उपलब्ध कराई जाएगी। और अब अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। उच्चतम न्यायालय ने सामान्य श्रेणी के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के लिए 10% आरक्षण देने के केंद्र के फैसले पर रोक लगाने से इनकार किया।
राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर अब से कुछ देर बाद 7 बजे राष्ट्र को करेंगे संबोधित। राष्ट्र कल अपना 70वां गणतंत्र दिवस मनाएगा। सुरक्षा के लिए किए गए पुख्ता इंतजाम। और मधुबनी पेंटिंग के विख्यात कलाकार गोदावरी दत्त को पद्मश्री पुरस्कार दिए जाने की घोषणा। इसके साथ ही आकाशवाणी पटना से प्रसारित प्रादेशिक समाचार का ये अंक समाप्त हुआ।